बहराईच जिले के इस गाव में आप लाउड़ स्पीकर से सावधान रहने की या आवाज सुन सकते हैं दरसल ये तस्वीर बहराईच के हरदी थाना क्षेतर की है जहां भेडिये के आतंक ने ग्रामीनों को खौफ में डाल दिया है इस खौनी जानवर ने अब तक साथ मासूम बच्चों की जान ले ली है जिन में भी कर देते हैं पूरा मामला महसी तहसील का है जहां पिछले 30 से 35 दिनों से आदम खोर भेडियों का आतंक फैला हुआ है गाववाले बताते हैं कि इन भेडियों ने साथ बच्चों को अपना शिकार बनाया है हालां कि बहराईच वन विभाग की रिपोर्ट में इन घटनाओं की संख्या 5 बताई जा रही है और जल्द ही इन भेडियों को पकड़ने का दावा किया जा रहा है लेकिन क्या ये दावा सच हो पाएगा यही सवाल गामवालों के मन में गूंज रहा है प्राइम नारायन यादो प्रधान परनिदी पूरेवस्ति गड़रिया यही के हाँ यही आजरान तो हुई है अरे विटिया कहा हो उठाए लेगा है वो बहाएगा है प्राइम नदी हो पाद लेचलागा और आत रहा है सब्रेवरिय में पस्लारा आसन को सब्रस्तार नहीं हो फो फो है अम लोग है मतलब सब्सक्रा जगाई जगा जाता है की घरमा पोरो बाहरो लाओ ने पोरावा जाता है वन विभाग ने भेडियों की तलाश के लिए ड्रोन लगाए हैं, जिसमें एक साथ चार से पांच भेडिये दिखे हैं, लेकिन अभी तक किसी को पकड़ा नहीं जा सका है भाजपा विधायक सुरेश्वर सिंग ने रात भर ग्रामीनों के साथ बैठक की और उन्हें सतर्क रहने के लिए कहा है भेडियों के हमले से अब तक कई बड़े और छोटे लोग घायल हो चुके हैं, लेकिन सबसे ज्यादा खत्रा बच्चों पर मंदरा रहा है लगातार हो रहे हमलों से ये भेडिये मानव खून के आदी हो गए हैं, जिससे इनके हमलों की संख्या और बढ़ सकती है इस खत्रे को देखते हुए बारा बंकी और लखनाओ की वन विभाग की टीमों को भी निगरानी के लिए बुलाया गया है ताकि जल से जल दिन खूनी भेडियों को पकड़ा जा सके लागते हैं, बस यही बचाओ है, और हम लोगों के पास कौन सा बचाओ है कम से कम 4-5-7 मिन के लगभग हिया से हो पूर्वियन पूरवा तक हमरे काओ महद्व इस बीच, पूर्व में कतर्निया घाट में DFO रहे आकाशदीप बधावन को भी 12 बंकी से बुलाया गया है जिलाधिकारी मोनिका रानी ने DDO, DPRO, SDM, दो BDO समेट 16 अधिकारियों की टीम को अलग-अलग शिफ्टों में निगरानी के लिए लगाया है लेकिन सवाल यही है कि क्या ये सारी कोशिशे गामवालों को भेडियों के खौफ से आजादी दिला पाएंगी या फिर इस गाव के लोग यूँ ही अपनी जान हतेली पर रख कर जीने को मजबूर रहेंगे? लोकल 18 के लिए बहराइट से बिन्नू बालमिकी की रिपोर्ट